हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब खुशहाल होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ करेले के अचार की रेसिपी। करेले का अचार बनाने में बहुत ही आसान होता है और खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है। तो चलिए देखते हैं इस आसान सी रेसिपी को। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देखें।
करेले का अचार बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिए हैं कच्चे करेले। कच्चे करेले का अचार बहुत ही टेस्टी बनता है। कच्चे करेले की पहचान कैसे करें, तो उसे आप देखने के लिए ना करेला छोटे साइज़ में होना चाहिए और बिल्कुल हरे रंग में होना चाहिए। अगर हल्का भी पीले रंग में आ जाता है ना करेला, तो इसका मतलब वो पका हुआ है। पके हुए करेले का अचार उतना टेस्टी नहीं बनता है, तो कच्चे करेले का ही अचार बनाएँ। तो अब इसे मैं 2 से 3 बार अच्छे से पानी से धो लेती हूँ। पानी में आप चाहें तो हल्का सा नमक भी डाल करके धो सकते हैं या फिर विनेगर की 2-3 बूंदें डाल के भी धो सकते हैं। मैं यहाँ पर हल्का सा नमक डाल के धो रही हूँ। तो इसे मैं 2 से 3 बार धोने के बाद में अब इसको ना ऊपर से जो डंठल है इसके और नीचे से इस तरीके से काट लूँगी और इसे मैं करने वाली हूँ स्क्रब, यानी कि ऊपर की जो इसकी स्किन है ना उसे हल्का हल्का सा स्क्रब करना है। जैसे हम भरवा करेले बनाते हैं ना, तो उसमें भी हम इसी तरीके से इसके ऊपर की स्किन को हल्का सा स्क्रब करते हैं, तो उसी तरीके से स्क्रब करना है। इससे क्या होगा कि करेले के अंदर तक मॉइस्चर नहीं जाएगा और आपका करेले का अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बिना किसी प्रिजर्वेटिव के भी ये लंबे टाइम तक स्टोर रहेगा। तो यहाँ पर देखिए मैं हल्का हल्का सा इसे स्क्रब करती हूँ। इसी तरीके से मैं सारे करेले स्क्रब कर लूँगी। ये जो हमने स्क्रब किया हुआ चूरा निकला है ना, इसे हम रेसिपीज़ में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम प्याज डाल करके तड़का लगा करके इस चूरे को भी डाल सकते हैं या फिर हम इसकी टिक्की भी बना सकते हैं। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। अब ये जो करेले हैं इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ नमक। नमक अच्छा खासा ले लेना है। यहाँ पर लगभग मैं 2 चम्मच के आसपास नमक ले रही हूँ। नमक क्या काम करेगा यहाँ पर, जो करेले के ऊपर का कड़वापन है ना उसको कम करेगा। जो करेले का कड़वापन होता है ना, करेले के अंदर की जगह ऊपर ज़्यादा होता है, तो इस तरीके से हम नमक से इसे कम करेंगे। तो नमक मैंने अच्छा खासा मिला लिया है। अब इसे अच्छे तरीके से मसल लेना है मलमल के अंदर तक, ताकि इसका नमक चला जाए और इसका कड़वापन ज़्यादा से ज़्यादा दूर हो सके। अब इन्हें मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और बर्तन में निकालने के बाद अब इसे मैं कवर करके रख दूँगी। कम से कम 12 घंटे के लिए मैं रख दूँगी। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप 6 घंटे के लिए भी रख सकते हैं। इससे क्या होगा, नमक हमारा जो है वो करेले के अंदर तक चला जाएगा और जितना भी करेले का कड़वापन है उसको कम कर देगा। तो हमें एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी करेले का कड़वापन दूर करने के लिए। तो इसी से ही आपका अचार बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो चलिए इसको मैं रख देती हूँ। देखिए यहाँ पर 12 घंटे हो चुके हैं। अगर ज़्यादा टाइम ना हो तो मैंने आपको बताया कि आप 6 घंटे भी रख सकते हैं। और अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए, अब आप देख सकते हैं करेले का जितना भी कड़वापन है ना, ये देखिए प्योर बिल्कुल ग्रीन रंग का निकल के आया ना, तो इसका जितना भी कड़वापन था नमक के जरिए बाहर निकल के आ चुका है। तो इसी तरीके से हमें इसे निकाल लेना है कड़वेपन को। और अब इसे मैं पानी से अच्छे तरीके से 2 से 3 बार धो लूँगी और इसे मसल मसल के अच्छे तरीके से धो लेना है।
अब 2 से 3 बार इसे पानी से धोने के बाद अब करेले के ऊपर का जितना भी पानी था ना उसे भी अच्छे तरीके से निचोड़ के निकाल दिया है। अब मैं इन्हें काट रही हूँ। तो काटने के लिए यहाँ पर मैं गोलाई में काट रही हूँ, आप चाहें तो लंबाई में भी काट सकते हैं। तो चलिए इसी तरीके से मैं सारे के सारे करेले काट लूँगी। करेले कट गए हैं। अब इसे मैं किसी भी बड़े बर्तन में फैला दूंगी, क्योंकि मुझे इसे कम से कम 3 से 4 घंटे की धूप लगानी है, ताकि इसके अंदर का हल्का फुल्का मॉइस्चर है तो वो अच्छे तरीके से निकल जाए। तो ये देखिए मैंने 4 घंटे की धूप इसे लगा ली है और इसका जितना भी मॉइस्चर था वो बिल्कुल अच्छे से निकल चुका है। और अब इसका अचार बनाने वाली हूँ। तो मैं यहाँ पर मसाले आपको दिखा देती हूँ कि क्या क्या मसाले लिए हैं। सबसे पहले मैंने ले ली है यहाँ पर सौंफ। कितने कितने लिए हैं तो वो इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों पर नज़र आएगी। यहाँ पर जीरा लिया है, ये ले लिया है मेथी दाना, और यहाँ पर ली है पीली सरसों। पीली की सरसों की जगह पर आप काली सरसों, जो ब्राउन वाली सरसों होती है ना, राई, उसे भी ले सकते हैं। और साथ में यहाँ पर ये साबुत धनिया लिया है और यहाँ पर ले लिया है ये हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, 2 चुटकी हींग और साथ में ये कलौंजी ले ली है और तेल इस अचार को बनाने के लिए, और साथ में ले लिया है नमक। सबसे पहले मैं सारे जो मसाले हैं ना इनको भूनने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन रखा है, फ्लेम को ऑन किया है, बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इसे भूनना है। तो सारे के सारे मसाले मैं यहाँ पर मिक्स कर लेती हूँ। मसाले मिक्स करने के बाद अब मैंने इन्हें ना लो फ्लेम पर कम से कम 2 मिनट तक भूनना है। 2 मिनट में ये बहुत अच्छे से भुन जाते हैं। तो लगातार चलाते हुए इसे मैंने 2 मिनट के लिए भून लिया है और अब मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है। इसे हल्का सा मैं ठंडा होने दूंगी, उसके बाद इसे ब्लेंड करने वाली हूँ। तो ये देखिए मसाले हल्के ठंडे हो चुके हैं और अब इन्हें ब्लेंड कर लेती हूँ। तो इन्हें मैंने दरदरा सा पीस लिया है, बिल्कुल बारीक सा नहीं पीसना है, हल्का दरदरा ही पीसना है, क्योंकि दरदरा जो मसाला होता है ना अचार में बहुत ही टेस्टी लगता है। और साथ में मैंने यहाँ पर सेम ही बर्तन में तेल ले लिया है। तेल लगभग मैंने आधा कप लिया है, आप इससे कम भी ले सकते हैं। तेल को धुएंदार गर्म होने देना है। तो ये देखिए तेल में से धुआं निकलना शुरू हो गया है, बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं फ्लेम को बंद करके तेल को हल्का नॉर्मल होने दूंगी। बिल्कुल गरम गरम में मसाले नहीं डालने हैं, अदरवाइज सारे मसाले जल जाएंगे। तो हल्का ठंडा हो चुका है तेल। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चुटकी भर, 2 चुटकी जो हींग लिया है वो डाल दिया है। और अब साथ में हल्दी पाउडर।
और साथ में लाल मिर्च पाउडर भी ले रही हूँ और जो हमने मसाले तैयार किए हैं वो भी मिला लूँगी। और अब इन्हें मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ सारे मसाले को तेल में। तो देखिए सारे मसाले तेल मिक्स हो चुके हैं। अब जो हमने करेले सुखाए हुए हैं इसमें डाल दूँगी। अब ऊपर से मैंने नमक ले लिया है स्वाद अनुसार और साथ में कलौंजी ले रही हूँ। तो ये सारी चीज़ें मिला ली हैं और अब इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो बस मसालों में मिक्स होते ही अचार हमारा बनके तैयार हो चुका है। आप इसे इंस्टेंट भी खा सकते हैं। इस अचार को लंबे टाइम तक लिए स्टोर करने के लिए आपको किसी भी तरीके के एक्स्ट्रा ऑयल या फिर सिरका या फिर लेमन जूस वगैरह मिलाने की ज़रूरत नहीं है। ये बिना किसी प्रिजर्वेटिव के ही साल 6 महीने बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। बस आपको ये प्रिकॉशंस रखने होते हैं कि गीला चम्मच नहीं डालना है, गीली जगह पर इसे स्टोर नहीं करना है, सूखे साफ जार में स्टोर करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसमें जार ले लिया है, इसमें मैं इसे स्टोर कर रही हूँ। और एक बात का और ध्यान रखना है कि जब भी अचार बनाए ना तो मसाले हल्के से गर्म होते हैं, बर्तन भी गर्म होता है। तो जैसे अभी मैंने करेले मिलाए थे तो इसे बिल्कुल ठंडा होने देना है, उसके बाद ही जार में स्टोर करना है, नहीं तो तब भी मॉइस्चर आ जाता है अचार में और अचार ख़राब हो जाता है। तो इसे मैंने बिल्कुल अच्छे से 1 घंटे के लिए ठंडा होने दिया था, उसके बाद ही मैं इसे स्टोर कर रही हूँ। तो बस इस तरीके से हमारा ये डिलीशियस करेले का अचार रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। आपको कैसी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो उन्हें ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कर दें। मिलते हैं ऐसी और मज़ेदार वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।